दुनिया के सबसे युवा अरबपतियों में से एक ने ई स्कूटर आईपीओ से अपनी संपत्ति दोगुनी कर ली है। ई स्कूटर बनाने वाली कंपनी ओला इलेक्ट्रिक के शुक्रवार को सार्वजनिक होने के बाद भाविश अग्रवाल की संपत्ति दोगुनी होकर दो दशमलव छह बिलियन डॉलर हो गई है। टेमू के अरबपति संस्थापक चीन के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। पूर्व गूगल इंजीनियर ने दुनिया के सबसे अमीर लोगों की श्रेणी में तेजी से स्थान प्राप्त किया। ओंकारेश्वर फ्लोटिंग सोलर परियोजना। परियोजना के चालू होने पर कंपनी की कुल स्थापित क्षमता बढ़कर दो हज़ार चार सौ छियासठ दशमलव पाँच शून्य मेगावाट हो गई। सीगल इंडिया को कानपुर सेंट्रल बस टर्मिनल और भुवनेश्वर मेट्रो परियोजना के विकास के लिए एक हज़ार बयालीस करोड़ रुपए के नए ऑर्डर मिले। वीए टेक विभाग जून 2024 तिमाही आय पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए सालाना के मुकाबले छह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए रही। कर पश्चात लाभ 50 करोड़ रुपए सालाना के मुकाबले 55 करोड़ रुपए रहा। टिमकेन जून 2024 तिमाही आय सात सौ चौरासी करोड़ रुपए बनाम सात सौ अठारह करोड़ रुपए सालाना। कर पश्चात लाभ छियानवे करोड़ रुपए बनाम नब्बे करोड़ रुपए सालाना। गोदरेज प्रॉपर्टीज और शोभा लिमिटेड ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण द्वारा नीलामी में तीन भूखंडों के लिए सबसे अधिक बोली लगाने वाले के रूप में उभरे हैं। टाटा मोटर्स इलेक्ट्रिक कार बाजार की अग्रणी कंपनी ने सुस्त बिक्री को थामने के लिए अपनी नेक्सन डॉट ईवी रेंज पर छूट साठ हजार रुपए तक बढ़ा दी है। कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड ने अपने ब्रांड कोलगेट टोटल के तहत एक विचारोत्तेजक अभियान शुरू किया है, जिसमें उपभोक्ताओं से प्राथमिकता देने का आग्रह किया गया है। होनासा कंज्यूमर जून 2024 तिमाही आय पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए बनाम चार सौ चौंसठ करोड़ रुपए सालाना। पीएटी चालीस करोड़ रुपए बनाम पच्चीस करोड़ रुपए सालाना। जुबिलेंट फूडवर्क्स जून 2024 तिमाही आय एक हजार नौ सौ तैंतीस करोड़ रुपए बनाम एक हजार तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए सालाना। पीएटी अट्ठावन करोड़ रुपए बनाम उनतीस करोड़ रुपए सालाना।